इंडिया गठबंधन की बैठक में मुख्यमंत्री nitish kumar ने संयोजक बनने से इंकार कर दिया है। हमारे साथ BJP के नेता हैं, पूर्व मंत्री हैं नीरज बबलू जी सर, जो कल बैठक हुई, जो बातें सामने आ रही है कि nitish kumar ने संयोजक पद लेने से इंकार कर दिया है, क्या लगता है कि वाकई में ऑल इज वेल नहीं चल रहा है महागठबंधन में?
देखिए, जो स्थिति महागठबंधन की है वो हम लोग पहले से भी कह रहे हैं कि वहाँ सारे मतलबी तत्व जुटे हुए हैं, सब वहाँ प्रधानमंत्री के कैंडिडेट हैं, आपस में सिर्फ फुटबॉल वहाँ चल रहा है, स्थिति बहुत ही बिगड़ी हुई है। और जिस तरह से माननीय प्रधानमंत्री जी के काम का प्रभाव है और पूरे देश और दुनिया में जिस तरह से उनका कद बढ़ते जा रहा है और इन लोगों को लगता है कि जनता एक तरफा होते जा रही है, इससे इन लोगों की बेचैनी बढ़ी हुई है। कभी सीट में मार फंस रहा है, कभी नेता में मार फंस रहा है, कभी संयोजक में मार फंस रहा है। इंडिया गठबंधन का बंटाधार होना तय है और पुनः प्रधानमंत्री जी तीसरी बार भारी मत से जीतेंगे, ये भी तय है।
राहुल गांधी जी आज से यात्रा शुरुआत कर रहे हैं मणिपुर से।
पहला यात्रा करके तो देख लिए, पहला यात्रा किए और ब-, आसाराम बन गए, आसाराम बन के पूरे देश ने उनको खारिज कर दिया और यहाँ तक कि इंडिया गठबंधन ने भी उनको खारिज कर दिया। कहा है कि जब भी प्रधानमंत्री कैंडिडेट का बात आता है तो कोई कभी किसी का नाम, कभी किसी का नाम, तो कभी खड़गे का नाम ममता बनर्जी कहती है, राहुल गांधी का नाम नहीं आ रहा है। ये तो इंडिया गठबंधन के लिए चिंता का विषय है, ये राहुल जी के लिए चिंता का विषय है कि जिस गठबंधन के लिए वो पैदल चलते हैं, प्रधानमंत्री का सपना देखते हैं, कहीं कोई उनका नाम भी नहीं लेता है, तो पैदल चलने के क्या, अ, क्या फायदा है? फिटनेस के लिए पैदल चलते हैं, आजकल देख रहे हैं टी शर्ट पहन के स्मार्ट बनने के चक्कर में होते हैं, स्टूडेंट बन रहे हैं, शादी ब्याह नहीं हुआ, ये भी परेशानी है। तो ये सारे परेशानी का कारण है कि अब वो पैदल चलेंगे और मुझे लगता है कि पैदल ही चलते रह जाएंगे।
आपको लगता है कि इंडिया गठबंधन में जो है पद को लेकर भी मारामारी काफ़ी ज़्यादा है, अंदरूनी लड़ाई काफ़ी ज़्यादा है?
देखिए, ये आज का लड़ाई नहीं है, ये जब से गठबंधन बना है, ये अननेचुरल गठबंधन है, ये कभी किन्हीं का कोई, अ, विचारधारा और स्वभाव नहीं मिलता है। अलग-अलग विचारधारा के लोग जुट गए हैं वहाँ, शिवसेना जैसे लोग जुटे हुए हैं, जदयू जैसे लोग जुटे हुए हैं, जहाँ जिसका विचारधारा नहीं मिलता है, तो इसलिए वहाँ लड़ाई झगड़ा होना ही होना है। जब तरह-तरह के माथे, तरह-तरह के विचार के लोग एक जगह जुटेंगे ना, तो, अ, लड़ाई होना ही होना। कहावत सुने ना कि बहुत जोगी मठ उजार, तो वो मठ उजार होना ही है, उसमें कहीं कोई संदेह नहीं है। और माननीय प्रधानमंत्री जी का मैंने पहले ही कहा कि जिस तरह से काम का प्रभाव है वो देश में, अभी देखिए राम मंदिर का उद्घाटन का समय है, एक उत्साह का माहौल है पूरे देश में और इसकी चर्चा पूरे दुनिया में हो रही है कि भाई हिंदुस्तान में कौन सा ऐसा मंदिर बन रहा है जो इतना उत्साह का माहौल है, पूरे दुनिया में चर्चा का विषय है। इस चर्चा से ये लोग परेशान है, अ, कई तरह के दर्द परेशानी इन लोगों को बढ़ रही है, कभी सीने में दर्द, कभी माथे में दर्द, कभी कहीं और दर्द हो रहा है। इस दर्द से लोग परेशान है, इसलिए कहीं कुछ इन लोगों का होना जाना नहीं है।
एक अंतिम सवाल है कि सभी दल जो है मकर संक्रांति के अवसर पर दही चूड़ा भोज का आयोजन करें, लेकिन जेडीयू इस बार नहीं कर रही है। आपको लगता है कि जेडीयू में भी ऑल इज वेल नहीं है क्या?
देखिए, जेडीयू भी सदमे में है, तरह तरह का झटका लग रहा है, बहुत बात हम नहीं बोलेंगे, लेकिन जेडीयू सदमे में है, आप ये मान के चलिए।
लालू जी कल बड़ा भोज दे रहे हैं, कल तमाम लोगों को निमंत्रण भेजा है।
लालू जी का मुझे लगता है कि भोज भात से पुराना नाता रहा है और जिस तरह से उनका भी अब दिन अंतिम चल रहा है, भोज का भी अब अंतिम दौर ही चल रहा है उनका भी।
बिल्कुल, नीरज कुमार बबलू जी हैं जो BJP के नेता हैं, पूर्व मंत्री रह चुके हैं। साफ तौर पे कह रहे हैं कि जो इंडिया गठबंधन है, गठबंधन में सभी लोगों का स्वार्थ का गठबंधन है, इसीलिए तमाम लोग आपस में लड़ाई भी कर रहे हैं। उन्नीस कुमार, kashish news, पटना।